दोस्तों, जिस प्रकार से हम लोग गेहूं की रोटी बिना टेंशन के बना लेते हैं, उसी प्रकार से आज हम लोग बाजरे की भी रोटी बनाएंगे। बस एक ट्रिक इसमें फॉलो करना पड़ेगा जो मैं आप लोगों को वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिए, जिससे कि आप गेहूं की रोटी जैसे बाजरे की रोटी बना सकते हैं। हाय एवरीवन, स्वागत करते हो आपका अपनी चैनल grahany garden blogs में। दोस्तों, बाजरे की रोटी बनाना कोई उतना मुश्किल काम नहीं है। बस खाने का हमें शौक़ अगर है तो कोई काम भी मुश्किल नहीं होता है। तो जो हमने बाजरा लाया था उसे पिसा कर हमने आटे को अच्छे से छान लिया है और छानने के बाद में हमने दो रोटी का आटा लिया है, मतलब दो मुट्ठी आटा लिया है। दो मुट्ठी में हमारी दो रोटी आराम से बड़ी सी बन जाएगी, छोटी भी नहीं बनेगी, एकदम बड़ी सी बन जाएगी कि एक रोटी में ही हमारा खाना हो जाएगा। तो बस हमें आटे को ठंडे पानी से ही हल्का हल्का हमें पानी डालकर इसे गीला करना है। जिस प्रकार से हम लोग गेहूं की रोटी बनाते हैं और आटे को लगाते हैं, उसी प्रकार से इसे भी हमें लगाना है। बस इसमें थोड़ा सा हमें चेंज करना है कि जिस प्रकार से हमें थोड़ा सा टाइट रखते हैं हम लोग गेहूं का आटा, इसे हमें थोड़ा सॉफ्ट करना है। सॉफ्ट करने के साथ में इसे थोड़ा सा हमें रगड़ते हुए इसके आटे को लगाना है, जिससे कि हमारी जो रोटी सॉफ्ट बनेगी और फटेगी नहीं, एकदम फूली फूली बनेगी, जिस प्रकार से हमारी गेहूं की रोटी बनती है। तो बस इसी प्रकार से अगर रगड़ते हुए हम लोग अगर आटा लगाते हैं, चाहे बाजरे की हो, मक्के की हो या ज्वारी की रोटी ही क्यों ना हो, बस इसी तरीके से हमें इस ट्रिक को अपनाना है और पाँच मिनट ढक के रख देना है और फिर दो मिनट हमें इसे और उसी प्रकार से हल्का सा हाथ में पानी लेना है और फिर हमें इसे सॉफ्ट और कर लेना है। सॉफ्ट करने के बाद में जैसे कि मैंने बताया कि मैं दो रोटी बनाने वाली हूँ, तो दो रोटी के लायक मेरा ये आटा तैयार हो चुका है और इसकी दो लोई हमें बराबर बना लेना है, मतलब छोटी बड़ी नहीं बनाना है, क्योंकि अगर हम चाहे तो इसकी तीन रोटी भी बना सकते हैं, लेकिन बहुत ही ज़्यादा छोटी हो जाएगी, इसलिए हमें दो ही लोई बनाना है, क्योंकि ये ज़्यादा पतली हमें नहीं बनाना है। जिस प्रकार से गेहूं की रोटी बनाते हैं उतनी पतली नहीं बनती है, हमेशा भी ज्वारी या बाजरे की रोटी थोड़ी सी मोटी ही रहती है। तो बस इस तरीके से हमें दो लोई बनाकर रख लेना है। और बाजरे की हम लोग रोटी बना रहे हैं तो हमें बाजरे का ही आटा लेना है, गेहूं का नहीं लेना है। चाहे तो ले भी सकते हैं, लेकिन हमें बाजरे का ही आटा लेना है। और जैसे गेहूं की रोटी हम लोग किस प्रकार से बनाते हैं, जैसे हल्का सा हाथ में आटा लगा लिया और थोड़ी बड़ी हाथ में कर लेते हैं हम लोग लोई को, और उसके बाद में हम लोग चौकी पे बेल लेते हैं। तो बस इस प्रकार से हमें इसे भी बेलना है, लेकिन जो रोटी हम लोग गेहूं की बनाते हैं तो थोड़ा सा हमें ताकत लगाना होता है, मतलब दबाकर बेलना रहता है, ले, लेकिन इसे हमें हल्का हल्का ही बेलन को दबाना है। हमें इसे ज़्यादा पतली नहीं करना, अगर ज़्यादा पतली करेंगे तो ये चौकी में चिपक जाएगी और निकलेगी नहीं। तो इस प्रकार से हमें रोटी को निकाल कर तवे पे डाल देना है और बहुत ही आसानी से हमारी ये रोटी निकल जाती है और बिल्कुल भी फटती भी नहीं है और कहीं से मोटी भी नहीं रहती है अगर बेल कर अगर हम लोग रोटी बनाते हैं तो। जिसे रोटी बनाना बिल्कुल भी नहीं आता है, मक्के की, जवारी की या फिर बाजरे की, वो इस तरीके को ज़रूर से अपनाए जिससे कि उनको रोटी बनाना बहुत आसान हो जाएगा। क्योंकि हम लोग डेली गेहूं की रोटी बनाते हैं तो इसलिए हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन बस थोड़ी सी एक छोटी सी ट्रिक है जो मैंने आप लोगों को शेयर किया है कि आटा हमें थोड़ा रगड़ते हुए इसे मलना है, जिससे कि हमारी रोटी फटेगी नहीं और फूली फूली बनेगी, सॉफ्ट बनेगी। तो दोस्तों आज की मेरी Bajre ki Roti की रेसिपी आप लोगों को कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि ऐसी न्यू न्यू रेसिपी मैं अभी विंटर का सीज़न चल रहा है इसलिए डालते रहती हूँ। जैसे नई नई सब्जियाँ जो आती है उसकी रेसिपी शेयर करती हूँ। जैसे आज बाजरे की डाली है, मैं कुछ दिन बाद मक्के की डालूँगी। तो आप मेरे चैनल को ज़रूर विजिट कीजिए।